वेलकम टोनली आईस स्वागत है आप सभी लोगों का प्रिलिम्स बूश्टर न्यूज डिसकुशन में आज है 16 सितंबर 2020 तो आए देख लेते हैं ऐसे कौन से न्यूज अन आर्टिकल्स हैं जो आज हमें डिसकस करने हैं जो हमारा पहला आर्टिकल है वो UN's Commission on Status of Women UNCSW के बारे में है देखे हाल ही में इंडिया जो है वो CSW यानि की Commission on Status of Women के मेंबर के रूप में चुना गया यह जो CSW है या आप इसे UNCSW भी बोल सकते हैं Commission on Status of Women यह एक बॉड़ी है Economic and Social Council की यानि की ECOSOC की ECOSOC औरगन है United Nations का देखे United Nations के 6 specialized organs हुआ करते थे यह देखी अभी तो केवल 5 ही functional है जिनमें एक है यहाँ पर सबसे पहले तो General Assembly उसके बाद United Nations Security Council यानि की यह पहला हो गया यह दूसरा हो गया तीसरा है इसका Secretariat, चौथा International Court of Justice, पांचवाँ Economic and Social Council तो यह है ECOSOC जिसकी हम बात कर रहे हैं, यह organ है किसका? United Nations का 6 organs में से एक यह है और जो छठा है वो है Council of Justice या इसे Justice Council भी कहा जाता है, राइट नौ यह functional नहीं है क्योंकि इसका उद्देश यह कुछ और था, पहले कुछ ऐसी countries थी, जो पूरी तरीके से independent नहीं थी वहाँ पर administrative setup को build करने के लिए, जब तक कि वह अपने administration के लिए able ना हो जाए या comfortable ना हो जाए, तब तक उनका administration United Nations को सौपा जाता था और in that case, यह काम United Nations का जो औरगन करता था, वो था trustorship council चुँकि अब ऐसा कोई देश है नहीं, जहां का governance या वहां का जो political system है, वो United Nations को manage करना पड़े, तो इस council of trustorship के पास अब कुछ खास काम है नहीं, तो जो functional organs है, वो तो 6 हैं, तो यहां पर जो हम बात कर रहे हैं, वो economic and social council की बात कर रहे हैं, यानि कि eco-soc के बारे में हम बात कर रहे हैं, और eco-soc की ही एक body है, commission on status of women, जिसके member की रूप में अभी India को elect किया गया है, तिकि जो CSW है, यह principal organ है, या principal global intergovernmental body है, मतलब यहां पर जो पिवन देशों की सरकारे हैं, वो आपस में मिलकर काम करती हैं, यह पूरी तरीके से dedicated है, gender equality और women employment के लिए, male female के बीच में equality हो, और महिलाओं के एक main organ है, United Nations का एक main organ है, headquarter इसका New York में है, USA में, यह women right को promote करने का काम करता है, मतलब उनकी अधिकार सुरक्षित रहें, सुनिश्चित करें, यह काम यह body करती है, और women अपनी जीवन में किस प्रकार की वास्तविकताओं को face कर रही है, जैसे ऐसा कहा जाता है कि women are facing a kind of glass ceiling, glass ceiling का मतलब यह होता है, कि उन्हें ऐसा लगेगा कि आस्मान खुला है, वहाँ पर वो जाके उड़ सकती है, फ्लाई कर सकती है लेकिन जब वो कोसिस करेंगी उस छट से बाहर निकलने का, they will feel a barrier वो CC का होगा, देखके तो नहीं लगेगा कि यह barrier है, बट वो है तो women glass ceiling face करती है, तो जो reality है, मतलब वैसे तो बड़ी-बड़ी बाते होती है कि women को काफी आजादी है, वो काफी अच्छा कर रही है, बट जो reality है, उसे highlight करने का जो काम है वो यह body करती है, पूरी दुनिया में, और जो global standards है, gender equality के लिए या women employment के लिए, उन्हें safe करने की कोसिस करती है 45 member states, जो United Nations के हैं, वो एक बार में, इस commission के member के तौर पे काम करते है बात अगर UN CSW की हो रही है, तो UN Women के बारे में भी बात कर लेते है UN Women को 2010 में established किया गया था, यह United Nations की एक entity है, यह भी gender equality और women employment के लिए ही काम करती है जो अमारा अगला article है, वो K.N. Dixit Committee के बारे में है, यह जो K.N. Dixit Committee है, इसे Ministry of Culture ने establish किया है यह export committee है, जिसको काम दिया गया है, कि यह Indian culture के origin और evolution की एक holistic study करें इस committee को chair किया जाएगा K.N. Dixit जी के द्वारा, जो की Indian Archaeological Society के chairman है और Archaeological Survey of India के पूर्व Joint Director General है, मतलब पहले थे, अभी नहीं है और कुछ और भी members होंगे उनके साथ इस committee में, इनको mandate यह दिया गया है कि आपको India का जो culture originate होता है, और develop होता है, 12,000 साल पहले आप जाएए और देखिए कि India का culture कैसे evolve हुआ, कैसे develop हुआ और उसे लेकर आज तक आईए, किसका development कैसे हुआ है, at the same time, आप इस शीज को भी evaluate करिए कि जो Indian culture है, वो बाकी की cultures के साथ कैसे जुड़ता है, दुनिया के बाकी cultures के साथ, सबहताओं के साथ तो ये जो काम है, वो के अन दिक्षित कमिटी को दिया गया है, कि वो भारती संस्कृती का एक जो evaluation है या उसकी जो study है, वो से करें, ये कैसे evolve हुआ जो अगला article है, वो phosphine gas के बारे में है, phosphine gas को अभी Venus पर identify किया गया है Venus यानि के सुक्र, जो की आपको चमकता हुआ, तारी की तरह दिखता है देखें, जो सुक्र है, उसके बारे में भी बात करते हैं, before that, एक international team है astronomers की, जोनोंने phosphine gas को Venus के atmosphere में discover किया है ये discovery important है, in various perspectives, phosphine एक colorless gas होती है, इसका कोई color नहीं होता लेकिन ये जलती है, flammable है, और explosive भी है, मतलब normal temperature पे भी इसमें विसफोट हो सकता है इसकी जो महक है, जो गंध है, वो या तो लहसुन की तरह, या फिर सड़ी हुई मचली की तरह होती है मतलब obvious सी बात है कि इसकी महक तो अच्छी नहीं होती है और ये पानी में soluble है, slightly, पूरी तरीके से नहीं इसे biological process के through produce किया जा सकता है या फिर plants and animal के decay से भी ये तयार हो जाता है देखे, Venus की बात करते है, ये Earth का closest planet है मतलब Earth के सबसे नजदीक आपको Venus मिलेगा और देखे, सबसे पहले तो आपको Neptune मिलेगा देन Venus, देन Earth, देन Mars तो यहाँ पर Earth के सबसे नजदीक जो है, वो Venus है इसका जो structure है, वो more and less Earth की तरह ही है लेकिन चुकि यहाँ पर एक बहुत थिक और toxic atmosphere है जो की sun heat को trap करके रखता है उसी की वज़े से इसका जो temperature है, वो 880 degree Fahrenheit या 471 degree Celsius तक पहुँच जाता है That's why यह हमें चमकता हुआ तारी की तरह दिखता है ठीक है, जो अगला article है, वो world के largest rooftop greenhouse के बारे में है यह जनरल से information है, बहुत UPSC के perspective से तो हम नहीं कहेंगे कि UPSC तो ऐसे नहीं पूसती, पर जनकारी के लिए आप जानते रहिए कि जो दुनिया का पहला rooftop greenhouse है, उसे अभी Montreal Canada में open किया गया है 15,000 square meter का यह है, लूफा farms ने इसे establish किया है इसके पहले वो तीन और भी ऐसे farms establish कर चुके हैं मतलब छटों के ऊपर greenhouse form में Greenhouse देखे एक ऐसा mechanism होता है, जिसमें heat को trap किया जाता है मतलब वो उस location की temperature को ना तो बहुँच अदा गरम और ना ही बहुच अदा ठंडा होने देता है result यह निकलता है कि कुछ plants जो ऐसे temperature के requirement करते हैं उन्हें आसानी से उगाया जा सकता है जो अगला article है वो हिलसा फिस के बारे में है हाल ही में Commerce Ministry आप बांगला देश ने expression permission traders को दे दी है कि वो हिलसा फिस इंडिया में export कर सकते हैं limited scale पर दुर्गा पूजा के perspective से क्योंकि दुर्गा पूजा में यह जो मचली है ritual में इसका इस्तेमाल किया जाता है waters में entry करती है और वहाँ पर spawn करती है यानि कि अंडे देती है लेकि sponge जो word है अंडे देने के लिए ये केवल मचलीओं और मेड़कों के लिए इस्तेमाल किया जाता है आप मुर्गी के लिए spawn word का इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि जो मुर्गी है वह ले करती है इस्तेमाल नहीं करती distribution ये गंगा प्रहमपुत्रा रिवर सिस्टम में पाए जाते है इंडिया और बांगलादेस दोनों ही जगहों पर ठीक है ये एक herring जो species है फिसकी उसी प्रजाती से बिलॉंग करती है और किलुपैडी जो एक family है उसी की ये species है खेर ये तो UPSC आपसे नहीं पूछेगी आई उसे अंडियल लिस्ट में इसका status threatened है ये आप जानते रहिए ये UPSC आपसे पूछ सकती है ये बांगलादेस की national face है, state symbol है इंडियन state of वश्पंगाल और तरपूरा का तो ये information आप अपने दिमाग में रख सकते है जो अगला article है वो methane hydrate के बारे में है अब ये हाल ही में बायोजनिक methane hydrate पर एक study को conduct किया गया बायोजनिक का मतलब एक ऐसे mechanism से है जिसमें living organisms की मदद से methane को produce किया जाता है और ये जो बायोजनिक methane hydrate के study की बात की जा रही है ये केजी बेसिन में यानि कि कृष्णा गुदावरी बेसिन में इसकी research को conduct किया गया इस research को conduct किस ने किया इस research को conduct किया गया था आगर कर research institute के दवरा यानि कि ARI के दवरा एक प्रकार का autonomous institute है जो कि Department of Science and Tech के तहत काम करता है methane के बारे में बात करते है methane एक बहुत ही clean और economical fuel है मतलब बहुत महगा भी नहीं है इसलिए natural gas जिसका इस्तेमाल किया जाता है वो उसका एक major constraint भी है methane अगर हम hydrocarbon fuels की बात करें तो उनकी तुलना में methane जो है वो बहुत कम carbon dioxide produce करता है इस लिहाज से और मतलब each unit of heat जो यह generate करता है उसके लिए CO2 का release बहुत कम करता है तो comparatively ठीक है यह at least hydrocarbon fuse की तुलना में ठीक है methane hydrate की बात करते हैं देखिए यह प्रकाल का solid clathrate compound होता है clathrate का मतलब यहाँ पर यह है कि आपको crystal structure में मिलता है solid form में और यह जो crystal structure आपको solid form में मिलता है इसमें बहुत बड़ी मात्रा में methane trapped रहता है मतलब एक छोटा सा crystalline solid form आपको मिलेगा इसके अंदर जो methane gas होगी उसकी मात्रा बहुत जादा होगी that is the reason कि जो methane hydrate है इसको लेकर scientist काफी interested methane hydrate बनते कैसे है जब hydrogen bonded water और methane यह आपस में contact में आते हैं high pressure में जहां पर temperature बहुत कम हो oceans की तली में देखिए यह दोनों ही चीज़े आपको आपको मिल जाएंगी चुकि पानी का pressure बहुत जादा होता है और समंदर की तली में हमें temperature तो low मिले ही जाता है approximately 160 to 180 cubic meter मतलब यह जो methane hydrate है यह तो बहुत छोटा होगा लेकिन इसके पास जो methane की मात्रा होगी वो बहुत ही जादा होगी इसलिए इसा कहा जा रहा है कि methane hydrate के लिए जो study की जा रही है kg basin में अगर वो हमें मिलता है अगर हम उसे कम भी estimate करें तो जो fossil fuel reserve दुनिया में पूरा है उसका दूगना हमें यहाँ पे methane मिल जाएगा ऐसे speculations है अब बहुतो बाकी research के बाद ही पता चलेगा यहाँ पर देखे बताया गया है कि कैसे समंदर के तनी भी है जो sedimentation आता है मतलब जो यह मिट्टी जमा हो जाती है उसी के नीचे हमें methane hydrate मिलता है जिसमें methane gas जो है वो trapped रहती है अगला article बुद्धिस्ट sites के promotion के बारे में Mr. of tourism ने अभी जो tourism related infrastructure और facilities हैं वेरिस बुद्धिस sites पर उनके development के काम को आगे बढ़ाने का मन बनाया है कई सारे initiatives या schemes launch किये गए हैं इस purpose से जिनको और effectively implement करने की बात की जा रही है पहला तो है स्वदेश दर्सनी scheme जिसमें हम कई सारे special circuits डेवलप करेंगे उसमें बुद्धिस्ट circuit भी डेवलप किये जाएंगे total 13 thematic circuit डेवलप किये जाने हैं जिनमें बुद्धिस्ट sites को भी promote किया जाएगा circuit कुछ इस तरीकी का mechanism होता है कि आप various pilgrimage sites को link कर देते हैं link करने का मतलब यह है कि आप एक site पर visit करने के बाद easily दूसरी और तीसरी site पे जा सकते हैं जिससे कि spiritual tourism भी अच्छी तरीके से develop होज पाएगा apart from that प्रसाद इसकी प्रसाद का full form है the pilgrimage rejuvenation and spiritual augmentation drive इसकी देखिए इसमें 30 projects हैं जो की pilgrimage locations के infra को develop करने की बात करते हैं iconic tourist site इसमें बोद गया अजंता और एलोरा इन्हें identify किया गया है iconic tourist site के रूप में ने develop किया जाएगा Buddhist conclave जिसमें बातचीत होती है where stakeholders के दवरा alternate years पर जहाँ आप Buddhist destination को develop करने प्रमोट करने की बात की जाती है और है diversity of languages देखे कई सारे जो Buddhist sites हैं उन पर जो signage है signage मतलब वो निसान जिसमें हम बताते हैं कि आपको अब इस तरफ जाना है दाएं जाना है बाएं जाना है आपको ये location यहाँ पर मिलेगी इसे signage कहा जाता है तो अब signage को various other languages में भी वहाँ पर install किया जा रहा है जैसे कि उत्तरपदेश में जो Buddhist monuments हैं वहाँ पर Chinese language में signage लगाया गया ताकि जो Chinese pilgrims हैं उनको हम यहाँ पर उन्हें हम आकरिस कर सकें कि वो यहाँ पर आएं और insights को visit करें अपार्ट फ्रम दाट सिनला language जो कि सिलंका की official language है उसे मदबदेश के साची monuments पर वहाँ की locations पर लगाया गया इंस्टॉल किया गया ताकि अगर इन देशों से जो tourist हैं वो आते हैं तो वो statements हैं आपको बताना है true or false तो इसे आप पढ़ लीजी एक बार यहाँ पर देखिए जो पहला statement आपको UN Commission on Status of Women पर दिखाया गया है यह गलत है गलत इसलिए है क्योंकि इसका जो headquarter है वो Paris France में नहीं है बलकि यह आपको New York USA में मिलेगा तो यह तो गलत हो गया केंदिक्षित committee यह भी गलत है क्योंकि financial inclusion के लिए नहीं रधर जो इंडिया की culture का evolution और origin है उसके लिए है फॉस्फीन गैस के बारे में जो बात है वो तो सही है वो और का जो largest rooftop greenhouse gas है ग्रीन हाउस है वो gas नहीं ग्रीन हाउस तो यह जो है यह भी गलत है because यह गुजरात इंडिया में नहीं है रधर यह Montreal Canada में है और जो पांचवा है health office के बारे में यह तो सही है तो आज के session में यहीं पर रुकेंगे Thank you very much